आइए बच्चों, हम class 8 का लेसन 11 पढ़ते हैं, midnight express, यानी कि मध्य रात्रि का द्रुत गति से चलने वाली ट्रेन। बच्चों, मैंने इस वीडियो में चैप्टर 1 से लेके 10 तक बनाया है। सभी चैप्टर्स के एक्टिविटीज़ भी कराई है और बहुत अच्छी तरह से पढ़ाया गया है उसमें। जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, जाके देख सकते हो, पूरी एक्टिविटीज़ भी कर सकते हो और चैप्टर को बहुत अच्छी तरह से समझाई गई है, समझ भी सकते हो। आइए midnight express पढ़ते हैं, जिसके लेखक हैं alfred noyes, यानी कि राइटर। Let's start. थोड़ा सा मैं राइटर के बारे में आप लोगों को बताना चाहती हूँ। alfred noyes 1882 1958 was the renowned uh, English poet who is the best known for his ballads. अच्छा, ये बहुत ही जाने माने लेखक थे और माने कवि भी थे, लेखक भी थे, और जो कि मतलब आज हम लोग स्टोरी जो पढ़ने जा रहे हैं इनके द्वारा लिखित, तो देखो स्टोरी को पढ़ने से पहले इसमें दो क्वेश्चंस दिए गए हैं। Let's share. पहला क्वेश्चन है, suppose you are standing before a mirror and you see there a person different from yourself, how do you react in such a situation. यहाँ पे पूछा गया है बच्चों कि सपोज तुम किसी आईने के सामने खड़ी हो और उसमें तुमसे तुम्हारे सामने जो व्यक्ति दिखेगा बिल्कुल तुमसे अलग दिख रहा है, उस समय तुम्हारा क्या दशा होगा, कैसा रिएक्शन होगा, डर जाओगे, क्या करोगे, या माने कैसा रिएक्शन होगा, वही पूछा गया है। तो क्लास में जब टीचर पूछेंगी तो अपना रिएक्शन बताना बच्चों, डरोगे कि उससे बातें करोगे, क्या करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, suppose you have read about a character in a book, how would you feel if you meet that character in a real life. बताया गया है कि एक ऐसे कैरेक्टर के बारे में, एक ऐसे व्यक्तित्व के बारे में तुमने मान लो किताबों में पढ़ी हुई है, अगर वो व्यक्ति सचमुच में तुमसे मिलता है तो तुम क्या करोगे उस समय? रियल लाइफ में तुम्हारे तुम्हें उससे मुलाकात होती है तो तुम क्या करोगे? तो जो होगा बताओगे आप। चलो let's read. अब हम चैप्टर को शुरू करते हैं बच्चों पढ़ना। It was a battered old book bound in red leather. एक देखो, मैंने पहले ही बताया है कि पिंक कलर के जो वर्डिंग्स दिए गए हैं उसका मीनिंग हम लोग का ये वर्ड नेस्ट में, वर्ड वर्ड नेस्ट में दिया हुआ है, आप लोग देखो। हाँ, और यहाँ से आप लोग जाके इसके मीनिंग को समझ सकते हो।
तो एक जो है बहुत बैटर्ड यानी कि गंदा सा बुक एक लेदर में फोल्ड किया गया है, लेदर का कवर जो डायरी वगैरह में चढ़ा रहता है ना, उसी तरह। When Mortimer was 12 years old, he found that he found the book in his father's library. जब मॉर्टिमर जो था वो 12 साल का था, एक बच्चा मॉर्टिमर जिसका नाम था, वो इस किताब को अपने पिता के लाइब्रेरी में पाता है। When the rest of his large old house was covered in a darkness, he took the book to his bedroom to read by candlelight. जब सारा घर में अंधेरा छा जाता है, सभी लोग सो जाते हैं, तब वो क्या करता है मॉर्टिमर कि वो लाइब्रेरी से बुक लेके आता है और एक मोमबत्ती जलाता है। The clock ticked in the hall below and the sea roared outside. बच्चों देखो, वो बुक तो लेके आता है, लेकिन उसके घर में जो घड़ी लगी हुई है वो टिक टॉक टिक टॉक करके आवाज आती है और बाहर में समुद्र है, समुद्र के भी लहरों की आवाज उसमें आती है। तो सोचो उसकी क्या दशा होगी। और उसमें ये बुक लेके आता है अपने पिता के लाइब्रेरी से, तो पढ़ आगे तब पता चलेगा तुम्हें। नेक्स्ट पैराग्राफ देखो बच्चों। Mortimer was fascinated by the battered old book. ये जो गंदी सी बुक उसे मिली थी वो उसके लिए बहुत ही उत्सुक था कि आखिर है क्या इसमें। It contained a story called the Midnight Express. इसमें एक कहानी थी जिसे midnight express बोला जाता था। There was an illustration on page 50. जैसे ही 50 पेज पे आता है वो, इसमें एक छवि बनी हुई होती है, पिक्चर बनी होती है, which threatened him for some unknown reason. वो उसे बहुत ही डरावना लगता है, कुछ मतलब अनजाने किस्म का इसका कारण होता है। The illustration showed an empty railway platform at night lit by a dull yellow lamp. किस, किसका पिक्चर रहता है बच्चों? एक छवि रहती है जिसमें देखा जाता है कि ऐसा दिखाई पड़ता है कि एक प्लेटफॉर्म है, रेलवे जहाँ पे ट्रेन चलती है, प्लेटफॉर्म होता है ना, वो उसी को बोला जा रहा है रेलवे प्लेटफॉर्म। वहाँ पे एक माने धुंधला सा येलो कलर का लाइट जलता है और पूरा खाली रहता है platform. A single man stood under the lamp, his face, एक ही एक व्यक्ति जो है वो खड़ा रहता है प्लेटफॉर्म पे।
और उसका face turn towards the black mouth of a tunnel. उसका जो है फेस, उस व्यक्ति का चेहरा जो है वो टनल के सामने एकदम पीछे के तरफ घूम के वो खड़ा था। Mortimer never read beyond page fifty. अब तो उसकी हवा गुम हो गई, वो देखता है इस पिक्चर को, अब उसे आगे देखने या पढ़ने का दिल नहीं करता है, वो डर जाता है पेज फिफ्टी के बाद। Next para and last paragraph बच्चों, इस यूनिट का, फर्स्ट यूनिट का last paragraph. Many years passed after that, Mortimer was now a young man. अब क्या होता है, बहुत साल से इसने ये बुक छुआ नहीं, ये मॉर्टिमर जो था वो यंग हो गया, एक जवान एडल्ट बच्चा हो गया। और one day round around midnight he was waiting for a train in a dark empty junction. एक दिन वो ऐसे ही मिडनाइट में क्या करता है, रेलवे प्लेटफॉर्म पे खड़ा होकर ट्रेन का इंतजार करता है मॉर्टिमर। अब बच्चों हमारा ये लेसन 11 का फर्स्ट यूनिट यहीं पे ख़त्म होता है। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन वाली घंटी दबाना ना भूलिए और अपनी फ्रेंड्स में शेयर भी कीजिए कि इस चैनल पे ये सारे वीडियोस आते हैं। बच्चों वर्ड नेस्ट आप देखोगे और उसे इंग्लिश में मीनिंग बहुत इजी दिया हुआ है, नहीं समझ में आए तो घर में डिक्शनरी है वो भी करोगे आप। आप देखो यहाँ पे एक्टिविटी नंबर वन दी गई है, चलिए एक्टिविटी करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्टिविटीज करेंगे।